आज हम एक अलग समय में जी रहे हैं। एक ऐसा समय है जहाँ हमारी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा स्मार्टफोन्स पर निर्भर करती है और जो एकमात्र संतोषजनक बात है वो ये है कि स्मार्टफोन बनाने वाली कोई एक या दो कंपनियाँ नहीं है। आज बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो स्मार्टफोन्स बनाती हैं और हर महीने नए नए स्मार्टफोन्स लॉन्च करती हैं और वो भी अलग अलग प्राइसेस पर हैं। तो उसका जो फ़ायदा है वो ये है कि सारे वर्गों के लोगों को स्मार्टफोन ले पाने में सरलता रहती है, क्योंकि हर प्राइस रेंज पर स्मार्टफोन मौजूद है। लेकिन आज जिस स्मार्टफोन की बात मैं करने जा रहा हूँ वो ऐसी कंपनी से आता है जिसने जब अपना पहला स्मार्टफोन लॉन्च किया था तो पूरी दुनिया में एक हलचल मचा दी थी। और ये हलचल इसलिए थी क्योंकि जो टेक्नोलॉजीज़ उस स्मार्टफोन में दी गई थी वो बड़ी रेडिकल थी और फर्स्ट टाइम थी। और जो बड़ी अमेजिंग बात है वो ये है कि ये जो हलचल मचाने का जो क्रम है इस कंपनी का वो आज भी नहीं थमा है। हर लॉन्च के साथ उन्होंने इस हलचल को बनाए रखा और हर साल उनका जो भी स्मार्टफोन लॉन्च होता है लोग बड़ी बेसब्री से उसका इंतज़ार करते हैं। तो अगर आप अभी नहीं समझे हो कि मैं किस कंपनी की बात कर रहा हूँ, मैं आपको बता देता हूँ, मैं एप्पल की बात कर रहा हूँ। और आज इस वीडियो में जिस स्मार्टफोन को मैं कवर करने जा रहा हूँ वो है iPhone 12 pro max. iPhone 12 pro max वो स्मार्टफोन है जो भी स्मार्टफोन टेक्नोलॉजीज एप्पल के पास है और एप्पल हमें ऑफर कर सकता है, वो सारी टेक्नोलॉजीज़ आपको iPhone 12 pro max में मिलेंगी। जैसे कि 6.7 इंच स्क्रीन, जो कि अब तक किसी भी आईफोन में दी जाने वाली सबसे ज़्यादा हाई रेजोल्यूशन और सबसे बड़ी स्क्रीन है। अगर आप उन लोगों में से हो जो पूरी तरह से एप्पल इकोसिस्टम में इन्वेस्टेड हो और आपको एक ऐसा स्मार्टफोन चाहिए जिसमें हाईएस्ट पॉसिबल रेजोल्यूशन की सबसे बड़ी स्क्रीन हो, तो ये जो हाईएस्ट रेजोल्यूशन है और सबसे बड़ी स्क्रीन, ये दोनों चीज़ें आपको iPhone 12 pro max में ही मिल पाएंगी। इसके साथ हर साल आ, आपने देखा होगा जनरली क्या होता है, जो भी एक नई सीरीज़ एप्पल लॉन्च करता है, उदाहरण के लिए आप पिछले साल की सीरीज़ को लीजिए, आईफोन 11 सीरीज़ को, एक सीरीज़ के जितने भी स्मार्टफोन होते हैं, जैसे कि आईफोन 11 सीरीज़ के स्मार्टफोन है, आईफोन 11, 11 प्रो, 11 मैक्स, तो उन सारे फ़ोनों में कोई ज़्यादा बड़ा फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर कोई फ़र्क आपको देखने को मिलेगा तो वो सिर्फ कैमरा सेटअप में होगा। प्रो और प्रो मैक्स में आपको एक कैमरा एक्स्ट्रा दिया गया है और जो बेस वर्जन है आईफोन 11 उसमें आपको दो कैमरे मिलेंगे, लेकिन तीनों कैमरा का जो मेगापिक्सल काउंट है वो सेम मिलेगा, जो कि 12 मेगापिक्सल पे लॉक्ड है। इस बार, इस साल ये जो 12 लाइनअप है iPhone 12 series और इसका जो iPhone 12 pro max जो स्मार्टफोन है, केवल इस स्मार्टफोन के लिए जो कि टॉलेस्ट माइटेस्ट स्मार्टफोन है इस सीरीज़ का, उसके लिए एप्पल ने एक नया कैमरा सेटअप तैयार किया, पूरी तरह से डिज़ाइन किया। जैसे कि इसमें भी तीनों सेंसर सेम है iPhone 12 प्रो की तरह। मेन सेंसर 12 मेगापिक्सल, फिर उसके बाद 12 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड और 12 मेगापिक्सल टेलीफोटो। लेकिन जो बड़ा फ़र्क आपको देखने को मिलेगा वो है जो मेन सेंसर है 12 मेगापिक्सल, वो 47 परसेंट लार्ज है पिछले साल के कंपैरिजन में। और जो टेलीफोटो लेंस है वो आपको 2.5x तक ऑप्टिकल जूम आपको देता है, जो कि पिछले साल सिर्फ 2x तक ही लिमिटेड था। इसके साथ जो तीसरा बड़ा बदलाव आपको देखने को मिलेगा वो है स्टेबलाइजेशन में। पिछले साल जो लेंस बेस्ड स्टेबलाइजेशन था आईफोन 11 सीरीज लाइनअप में, इस साल केवल iPhone 12 pro max की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें आपको sensor shift based stabilization Apple ने दिया है। तो ये तीन बड़े बदलाव केवल और केवल iPhone 12 pro max के कैमरा मॉड्यूल में आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि एक लार्ज सेंसर का सीधा सीधा मतलब ये होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा रोशनी का अंदर आना, क्योंकि जितना बड़ा सेंसर होगा उतनी ज़्यादा लाइट अंदर आएगी। और इस ज़्यादा बड़े सेंसर का जो सबसे बड़ा फ़ायदा एक फ़ोटोग्राफर ले सकता है वो है लो लाइट कंडीशंस में। तो होना ये चाहिए कि जब भी आप iPhone 12 pro max से फ़ोटोग्राफ्स लेंगे, ख़ासतौर से लो लाइट में, तो वो जो लो लाइट जो शॉट्स होंगे वो कहीं ज़्यादा बेहतर और शार्प होने चाहिए कंपेयर टू बाकी की जो iPhone 12 series की जो लाइनअप है। लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है। आ, जो रिजल्ट देखे गए हैं iPhone 12 मिनी से लिए गए फ़ोटोज़ और iPhone 12 प्रो से लिए गए फ़ोटोज़, उन दोनों में फिर चाहे वो लो लाइट कंडीशंस में लिए गए फ़ोटोज़ हों या हाई डायनेमिक रेंज में लिए गए फ़ोटो हों या ब्रॉड डे लाइट में लिए गए फ़ोटोज़ हों, उन सब में थोड़ा भी क्वालिटी डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर क्वालिटी में डिफरेंस के नाम पे कुछ ऐसा है जिसकी तरफ मैं पॉइंट कर सकता हूँ, मैं आपको कह सकता हूँ कि हाँ ये एक मामूली सा फ़र्क है जो देखने को मिलता है, तो वो कुछ शॉट्स में सिर्फ और सिर्फ एज शार्पनिंग आपको ज़्यादा देखने को मिल जाएगी iPhone 12 मिनी के जो शॉट्स हैं उनके कंपैरिजन में। ये फ़ोटोज़ आप देखिए, ये जो शॉट है ये लो लाइट शॉट है जो iPhone 12 मिनी से लिया गया है। इम्प्रेसिव शॉट्स है, इम्प्रेसिव डिटेल्स है इस इमेज में। और ये वाला जो शॉट है ये iPhone 12 pro max से लिया गया है, लो लाइट शॉट्स है अगेन। और दोनों की जो क्वालिटी है वो इम्प्रेसिव है, आ, क्योंकि जो कॉम्प्यूटेशनल जो फोटोग्राफी है जो एप्पल प्रोवाइड करता है वो बहुत औसम है और उसका जो एक्सपीरियंस है बड़ा कंसिस्टेंट है अक्रॉस एनी सिचुएशन जहाँ जिस सिचुएशन में भी आप फ़ोटो लोगे, जो एक्सपीरियंस है वो बहुत बढ़िया है। तो जो फोटोग्राफी यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है उसमें कोई भी बदलाव आपको देखने को नहीं मिलेगा, जबकि iPhone 12 Pro Max में 47% लार्ज सेंसर है। तो ऐसा नहीं है कि इसमें आपको कुछ इंसेन क्वालिटी की जो डिटेल्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगी। दोनों पिक्चर्स बड़ी इंप्रेसिव हैं और दोनों में जो डिटेल है वो सेम लेवल की डिटेल्स हैं। तो जो सबसे अच्छी बात है वो ये है कि एक लंबे समय के बाद पहली बार एक सबसे बड़े आईफोन में एप्पल ने कुछ तो फिजिकल चेंजेस किए, जैसा कि 47% फिजिकली लार्ज सेंसर। तो आ, अगर फिजिकली फिजिकल चेंज की बात की जाए तो फिर चाहे वो सेंसर शिफ्ट बेस्ड स्टेबलाइजेशन हो या एक लार्ज सेंसर हो या फिर एक बड़ा टेलीफोटो लेंस हो, तो वो सारे फिजिकल चेंजेस आपको इसमें देखने को मिलेंगे। लेकिन जो एंड रिजल्ट्स है वो उतना इनकरेजिंग नहीं है। आ, जब मैं कहता हूँ कि इनकरेजिंग नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि फ़ोटो क्वालिटी में किसी भी तरह का समझौता है, नहीं। फ़ोटो क्वालिटी हमेशा की तरह बहुत इम्प्रेसिव है और इंसेनली क्वालिटेटिव है। तो फिज़िकल चेंजेस के नाम पे तो निश्चित रूप से एप्पल ने एक कदम आगे बढ़ाया है, लेकिन जो एक्चुअल जो रिज़ल्ट है उसमें आपको कुछ भी ऐसा अद्भुत या कुछ भी ऐसा विशेष देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपको एक हाईएस्ट पॉसिबल रेजोल्यूशन स्क्रीन चाहिए, एक लार्जेस्ट पॉसिबल स्क्रीन चाहिए और उसके साथ एक बड़ी बैटरी चाहिए, क्योंकि जो बैटरी iPhone 12 Pro Max में है वो भी बड़ी है पिछले साल के कंपैरिजन में, और उसका जो एंड रिजल्ट है वो बड़ा इंप्रेसिव है। Around six hours average usage है। आ, फिर चाहे आप कुछ भी क्यों ना यूज़ करें, नेविगेशन, गेमिंग, फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी, आपका जो मोर देन एवरेज जो आपका स्क्रीन टाइम है उस सबको करते हुए almost six hours, six and half hours और कुछ कंडीशंस में ये सात घंटे तक का जो बैटरी बैकअप है वो आपको मिल जाएगा। और उसके बाद भी कुछ ना कुछ percentage fifteen to twenty percent battery phone में बची रह जाएगी। तो जहाँ तक बैटरी परफॉर्मेंस की बात है वो ऑसम है। तो largest and highest possible resolution screen, बड़ी बैटरी, एक बेहतर बैटरी परफॉर्मेंस और पहली बार टोटली न्यू कैमरा मॉड्यूल और उसके साथ प्रीमियम कलर्स। तो अगर ये सारी चीज़ें आपको चाहिए तो डेफिनेटली आपको iPhone 12 Pro Max purchase करना चाहिए। तो यही सब कुछ है जो iPhone 12 Pro Max के बारे में आपको बताना चाहता था। आ, कुछ ऐसा है जो मैंने मिस किया है, प्लीज़ कमेंट में बताइए। Thank you so much for watching this video. Please subscribe my channel और मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.